हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे बहुत ही ट्रेंडिंग बाजू का डिजाइन। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस डिजाइन को मैं बनाना बताऊंगी कि एक ही बार में आप लोगों को समझ में आ जाए, दूसरा वीडियो देखना ना पड़े। यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, नॉर्मल बाजू की कटिंग कर लेना है। तो मैं यहाँ पे 10 इंच इसको तैयार रखने वाली हूँ, तो 11 इंच में लंबाई ले लेंगे 1 इंच मार्जिन के साथ। 3 इंच 2 सूता डाउन करके इस बाजू को हम कट किए हैं, आप देख सकते हैं। बड़ी वाली स्लीव 3 इंच 2 सूत या फिर 3.5 इंच डाउन करके कट करते हैं। यहाँ से चौड़ाई इसका हम 9.5 इंच लिए क्योंकि 38 साइज चेस्ट का ये बाजू है, तो आप अपने साइज के हिसाब से घेरा और चौड़ाई लीजिएगा। नीचे से मोहरी 6 इंच है और 1.5 इंच साइड में मार्जिन ले लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से नॉर्मल बाजू की आपको कटिंग कर लेना है जितने लंबाई चौड़ाई में आपको चाहिए। अब यहाँ से मैं 2.5 इंच इसका चौड़ाई ले रही हूँ। यहाँ पे आपको ध्यान देना, अगर आपके पास चुन्नट डालने के लिए ज्यादा कपड़ा है तो आप 3 इंच चौड़ाई लीजिएगा। मेरे पास कपड़ा थोड़ा सा कम था, इसके वजह से हम 2.5 इंच लिए हैं। लंबाई इसका 6 इंच लिए हैं। बॉर्डर जितना नीचे है ना, बॉर्डर को छोड़ते हुए ऊपर का जो भी एरिया बच रहा है उसमें आपको इस तरह से मार्क कर लेना है। नीचे की साइड में जितना छोड़ी उतना बॉर्डर चौड़ा है, बाकी ऊपर की साइड कट डालेंगे। तिरछे में इसको मिला लेंगे। देखिए इस तरह से वी शेप में मिलाने के बाद से देखिए आपको किस तरह से कट को चेक कर लेना है कि सही जगह आ रहा है कि नहीं। देखिए बॉर्डर हमारे यहाँ तक आएगा ना, थोड़ा सा सिलेंगे तो और नीचे आ जाएगा, तो बॉर्डर तक आपको कट को डालना है, इससे अच्छा लुक आता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या करना है, मेन कपड़े के सीधे साइड, यानी मेन कपड़ा जो है ना बाजू का, उसको आपको सीधे साइड से रखना है और उसके ऊपर अस्तर वाले पार्ट को रख लेना है और यहाँ से नीचे से पिन लगा लेना है। इस डिजाइन को मैं बिना पेपर पेस्टिंग का आपको बताऊंगी ताकि सब लोग को जो बिगनर्स होते हैं उनको भी अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि हर किसी के पास पेपर पेस्टिंग अवेलेबल नहीं होता है। अब हम जो चौक से निशान बनाए हैं ना वी शेप में, बिल्कुल उसी के ऊपर आपको सिलाई लगा लेना है। यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद से इसे हम कट करेंगे। तो बिल्कुल मैं जिस तरह से मार्किंग है उसी तरह से सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पे अंदर की साइड करके सुई को रोक के आपको कपड़े को घुमाना है ताकि नोक यहाँ पे अच्छे से बने। देखिए आराम आराम से सिलाई लगा लेंगे जिस तरह से मार्किंग है। और अब सिलाई को छोड़ते हुए एक चाप कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े को अंदर की साइड से कट करके निकाल लेना है। निकालने के बाद से फ्रेंड्स देखिए नीचे की साइड जहाँ नोक है ना, वहां पर आपको जहां तक सिलाई वहां तक कट लगा देना है, फिनिशिंग से कट लगाना है आपको। अब हल्का सा नोखून से दोनों साइड से प्रेस कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई आपकी अस्तर के ऊपर चलनी चाहिए, ध्यान देना है। नोक पर आपको धागे को कट कर लेना है और दूसरे साइड भी सेम उसी तरह से सिलाई लगा लेना है।
अब हम इसको अंदर की साइड पलटेंगे। यहाँ से देखिए, यहाँ पे नीचे की साइड धागा ज्वाइंट है तो उसको कट कर लेते हैं। और अब इसको हम उल्टे साइड पलट लिए हैं और आप देख सकते हैं कि वी शेप में हमारा यहाँ पे कट तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे और प्रेस लगाने के बाद से बाजू को उल्टा करना है और अस्तर के पूरे किनारे पर सिलाई लगा करके उसको मेन कपड़े के साथ ज्वाइंट कर लेना है। यहाँ से आपको हाथ से अच्छे से सेट करके रखना है कि कट के बाहर अस्तर न फलके। देखिए इस तरह से। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अस्तर के किनारे पर हम चारों तरफ सिलाई लगा लिए हैं और अब अस्तर के बाहर जो भी कपड़ा आपको दिख रहा है उसको आपको छांट के निकाल लेना है, क्योंकि मेन कटिंग जो होती है अस्तर के ऊपर हम करते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमारा बाजू कट के साथ रेडी हो गया है और यहाँ पे साढ़े छह इंच तिरछे में इसका कट आ रहा है, तो आपको एक से डेढ़ इंच बढ़ा करके यहाँ पे पट्टी की लंबाई लेनी है। मैं यहाँ पे कंट्रास्ट कलर में कपड़ा ली हूँ और इसका जो लंबाई है ना, यहाँ पे लंबाई में साढ़े सात के लगभग आठ इंच तक मैं ली हूँ और चौड़ाई इसका साढ़े दस इंच। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो इसका चौड़ाई साढ़े ग्यारह इंच भी ले सकते हैं। अब बीच में निशान बनाएंगे और बीच का जो निशान है फोल्डेड साइड से, वहां से दो दो इंच की दूरी पर हम यहाँ पे मार्क करेंगे। चार मार्किंग कर लेंगे यहाँ पे, क्योंकि कपड़ा इतना ही है। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा है तो पांच प्लेट भी आप डाल सकते हैं और अच्छा लुक आएगा। पूरे जगह पे आपको कट लगा लेना है ताकि पता चल सके कि कहाँ से हमें प्लेट को उठाना है। साइड में आपको दो इंच कपड़ा प्लेन छोड़ देना है और ऊपर की साइड भी जहां भी सेंटर आ रहा है दोनों साइड निशान जरूर बना लेना है। अब जहां सेंटर है ना वहां पे दो दो इंच की दूरी पर जो मार्किंग किए हैं वहां से प्लेट को उठाना है। और यहाँ पे ध्यान रहे नीचे वाला जो प्लेट है ना बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर आपको सेट करना है। ऊपर की साइड से लेवल आपको मिलाते जाना है और देखिए कुछ इस तरह से सेट कर लेना है। यहाँ पे एक साइड का प्लेट हम सेट कर लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ से यहाँ पर पिन से इसे सिक्योर कर सकते हैं या फिर इस सिलाई भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सिलाई लगा ली हूँ। अब बिल्कुल उसी तरीके से दूसरे साइड का आपको प्लेट उठा उठाते जाना है और इसे सेट कर लेना है। तो देखिए जो दो दो इंच पर कट हम डाले थे दोनों साइड एक साथ समझ में आ जाए इसकी वजह से हम डबल फोल्ड करके कट डाल देते हैं। और जहाँ सेंटर है ना वहीं पर आपको दोनों साइड से दोनों का नोक एकदम सेंटर में आना चाहिए। और यहाँ पे दोनों साइड का प्लेट हम सेट कर लिए हैं। यहाँ पे नोक दोनों का एकदम एक पर और एक दूसरे के ऊपर ही प्लेट को आपको रखना है, थोड़ा सा भी फैलाव नहीं देना है नीचे की साइड।
नीचे के साइड का प्लेट हमारा अच्छे से सेट हो गया है और अब देखिए ऊपर के साइड जहां भी सेंटर है ना उससे एक चाप की दूरी से आपको प्लेट को तिरछे तिरछे में सेट करते जाना है और आधा आधा इंच का गैपिंग देते हुए आप देख सकते हैं मैं आधा आधा इंच के गैपिंग पर ऊपर वाला प्लेट सेट कर रही हूँ। ध्यान रहे नीचे का जो प्लेट है ना उसका लाइनिंग आपका बिल्कुल सीधा आना चाहिए। देखिए इस तरह से आपको लाइनिंग को मिलाते हुए कपड़े को सीधे में सेट करते हुए दोनों साइड चार चार प्लेट डाल देना है। यहाँ पर भी देखिए सेंटर से एक चाप की दूरी पर से मैं इसे सेट कर रही हूँ और आपको अच्छे से हाथ से दबा के रखना है फिनिशिंग करते हुए और सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पे ऊपर का भी प्लेट बहुत ही इजीली सेट हो गया है और अब आप क्या कीजिए इसको अच्छे से सेट करते हुए प्रेस लगा लीजिए ताकि और फिनिशिंग आ जाए इसमें। अब हम बाजू को लेंगे और बाजू का जो हम कट तैयार करके रखे हैं अच्छे से देखिए सेंटर से सेट कर लेंगे। जो नोक है वो नीचे के साइड होना चाहिए और ऊपर की साइड जो फैला के हम प्लेट सेट किए वो रहेगा। यहाँ पे अच्छे से मिलाते हुए ना तिरछे में जितना में कवर हो रहा है पिन लगा लीजिए। और अब हम साइड से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल जैसे बाजू का हल्का सा घुमाव टाइप का सेफ होता है ना उसी तरह से यहाँ पे ऊपर की साइड हल्का सा राउंड देते हुए पहले सिलाई लगा लेंगे ऊपर के साइड। अब यहाँ से सिलाई को निकाल लेना है और बीच में इसको रखेंगे, इसे आधा इंच के ऊपर के साइड कपड़े को छांट लेना है इस तरह से। कपड़े को छांटने के बाद से अब आपको साइड में सिलाई लगानी है, पिन को निकाल लेना है और यहाँ पे साइड में सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल तिरछे में। ध्यान रहे कि जो चुन्नट का नोक है बिल्कुल कट के नोक पर आना चाहिए। यहाँ पे दोनों साइड सिलाई लगाने के बाद से हमारा प्लेट सेट हो गया है और अब हम नीचे के साइड पट्टी ज्वाइंट कर लेंगे। उसके पहले जो साइड का एक्स्ट्रा कपड़ा अगर आपको लगे उसको फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है। उसको सिलने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब यहाँ पे हम पोटली बनाएंगे। तो पोटली के लिए ढाई इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा ले लेंगे और कॉटन में गोलाई देते हुए कपड़े के उल्टे साइड रखना है और यहाँ पे अच्छे से धागे से रिपीट करते हुए पोटली को तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे आपको सेम कलर का धागा लेना है पोटली बनाने के लिए और पोटली हम तैयार करके रख लिए हैं। अब यहाँ पे कॉटन की पट्टी लेंगे और उस पट्टी को सीधे साइड से सिलेंगे। मोहरी पर पट्टी पहले लगा लेंगे, उसके बाद से पोटली लगाएंगे। अब इसको बाहर की साइड पलटेंगे और बाहर के साइड पलटने के बाद से इसके ऊपर पट्टी के ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसको आपको डबल फोल्ड करते हुए उल्टे साइड स्टिच कर लेना है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं तैयार हो गया है। अब हम जो पोटली बना के रखे थे उसे लेना है। साइड से आपको ढाई से तीन इंच कपड़े को छोड़ते हुए, यानी ढाई से तीन इंच छोड़ते हुए आपको स्टार्ट करना है पोटली लगाना। और बीच में एक एक इंच हम गैपिंग देंगे। एक एक इंच के गैपिंग पर आपको पोटली को सेट करना है। एक बाजू में लगभग आप ग्यारह से बारह पोटली बनाएंगे तो कवर हो जाएगा। यहाँ से पोटली का मार्जिन आपको अच्छे से दबाते हुए अंदर की साइड रखना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं पोटली सेट की हूँ। बिल्कुल इसी तरह से लास्ट तक आपको सेट कर लेना है। और आप देख सकते हैं पोटली लगाने के बाद से मोहरी पे बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है। अब इसको उल्टा करेंगे और जो पहली वाली सिलाई लगाए उससे एक चाप के दूरी पर एक और सिलाई लगा लेंगे ताकि इसका जो मार्जिन है ना अच्छे से कवर हो जाए उल्टे साइड और पहनने के बाद से पलटे ना बाहर के साइड। अब जो दूसरी वाली हम सिलाई लगाए हैं ना, उसके बाद जो कपड़ा आपको पोटली का मार्जिन दिख रहा है उसे छांट लेना है। तो देखिए कुछ इस तरह से एकदम क्लीन कर लेना है यहाँ से दूसरी वाली सिलाई के बाद का जो भी कपड़ा है। यहाँ पे इसको क्लीन करने के बाद से ना अब हम यहाँ पे एक बटन टक करेंगे। तो आप कंट्रास्ट कलर का ही बटन यहाँ पे लगाएं। जहाँ नोक है ना डिजाइन का, बिल्कुल वहीं पे इस बटन को सेट करना है। बाकी सारा ब्लाउज का डिजाइन और बाजू का भी डिजाइन आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे। प्रिंसेस कट हर साइज का वीडियो मैं अपने चैनल पे डाली हूँ, तो प्रिंसेस कट का भी वीडियो आपको मिल जाएगा। आप एंड स्क्रीन पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे तीन से चार बार रिपीट करके बटन को आपको अच्छे से सेट कर लेना है और बटन को सेट करने के बाद से हमारा डिजाइन यहाँ पे अब कंप्लीट हो जाएगा। और डिजाइन को कंप्लीट करने के बाद से आपको बाजू को कैसे ज्वाइंट करना है ये चीज भी मैं आपको लास्ट में बता रही हूँ। अभी दोनों बाजू को आपको सेम आइडिया से तैयार कर लेना है। और अब देखिए यहाँ पे ब्लाउज को रेडी करके रखे हैं, ध्यान देना है बाजू का जहाँ बीच सेंटर है वहां पे कट लगा लीजिए, निशान बना लीजिए और शोल्डर का ज्वाइंट दोनों को मिलाते हुए जो बाजू आपका आगे के साइड आए ना उसे आपको आधा इंच गहराई देते हुए पहले छांट लेना है, क्योंकि आगे की साइड कभी भी हम कपड़े को छांट के ही बाजू को लगाते हैं। और बाजू का सेंटर और शोल्डर का ज्वाइंट उसको मिलाते हुए आपको एक साइड का बाजू पहले ज्वाइंट कर लेना है। इस तरह से डिजाइन आपका तिरछा नहीं होगा और बाजू की जो फिटिंग है बहुत ही अच्छी आएगी।
आप देखिए दूसरे साइड बिल्कुल उसी तरह से अच्छे से मिलाते हुए बाजू को आपको दूसरे साइड भी ज्वाइंट कर लेना है। तो इसी तरह से ना दोनों साइड का हम बाजू ज्वाइंट कर लेंगे और जैसे नॉर्मल ब्लाउज फिटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसे फिटिंग कर लेते हैं। बस मैं आपको बाजू ज्वाइंट करना बताई हूँ, बाकी फिटिंग जैसे सब सब ब्लाउज फिटिंग करते हैं उस तरह से आप फिटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें, क्योंकि इसी तरह का आसान वीडियो रोज मैं अपने चैनल पे डालती हूँ। बाजू का फिटिंग आप देख सकते हैं बहुत ही।